बड़ी खबर दहरादून से आ रही है मुख्र शुक्षा अधिकारी जगमोहन सोनी निलंबित कर दिये गया है शुक्षा सचिव आर मिनाक्षु सुन्दरम ने आदेश जारी किया है राज़पाल के आदेश के बाद से निलंबन के आदेश जो है वो जारी कर दिया गया है रिश्वत लेते गिरफतार हुए थे और उसके बाद ये आदेश दिया गया शिक्षा सचिव आर मिनाक्षी सुंदरम ने आदेश जारी किया और राज़पाल ने इस पर मुहर लगाए उसके बाद निलंबन का आदेश अब जारी कर दिया गया है जगमोहन सोनी रिश्वत लेते गिरफतार हुए थे उसके बाद मुख्ष शिक्षा अधिकारी पर ये क्यारवाई की गई शिक्षा सचव आर मिनाक्षी सुंदरम ने आदेश दिये जिस आदेश पर राजिपाल ने अपनी मुहर लगाई और उसके बाद निलंबन के आदेश जो हैं वो दे दिये गए हैं तो दहरादून से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं मुख्ष शिक्षा अधिकारी जगमोहन सोनी निलंबित कर दिये गए हैं शिक्षा सचेव ने ये आदेश दिये थे पंकज हमारे सही होगी इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जूर चुके हैं पंकज रिश्वत लेते गिरफतार हुए थे और ये एक तरह से कह सकते हैं बड़ी कारवाई की गई और ये कारवाई होनी चाही थी लेकिन इतनी जल्दी राजपाल ने भी सहमती इस पर दे दिया अब आगे क्या है कुल मिलाकर जो जीरो टॉलरेंस की बाद सरकार कहती है बरस्टाचार पर उस पर ये ये कड़ा प्रहार करता हुए नजर आता है पंकर जब मोहन सोनी की तरफ से कोई रियाक्शन आया है क्या पहले से इस तरह की कोई बाते आ रही थी सामने क्योंकि अचानक से ये गिरफतारी होती है कहीं से शिकायत पहले से भी मिलती रही होगी शायद कि ये इस तरह से रिश्वत मांगते है पिल्कुल एक सिक्षक से लगातार उनका जो अकाउंट सेटल करने के लिए रिश्वत मांग रहे थे और वो सिक्षक के द्वारा ही ये शिकायत जो है वो सतरजा भागवे की गई थे उनको बकायता जगमोहन सोनी को ट्रैप किया गया और ऐसा हो सकता है कि इससे पहले भी कई मामले हुए हो लेकिन किसी सिक्षक ने आवाज ना उठाई हो जिसकी विज़े से ये पकड में आया हो लेकिन इस मामले में पकड में आया है और सरकार ने इसमें उनको निलंबित कर बहुत बहुत शुक्रिया पंकर जमारे साथ है जूरने के लिए